So hello guys, welcome back to the another video. So guys, आज के वीडियो में हम बात करेंगे india post payment bank का नया अपडेट के बारे में। अगर आप भी india post payment bank का अकाउंट यूज़ करते हो तो आज की वीडियो को पूरा एंड तक देख लेना। So guys, India post payment bank का नया रूल आ चुका है जिस पर आपको ATM Transaction Charge देना होगा। यहाँ पर आपको SMS charge भी देना होगा। सो गाइस, अगर आपके पास india post payment bank का अकाउंट है, अगर आप एटीएम से बैलेंस विड्रॉ करते हो यानी कि ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको यहाँ पर Charge देना होगा, जो कि 1 अक्टूबर से लागू कर दिया जाएगा। आपको यहाँ पर SMS charge भी देना होगा, जो कि 1 अक्टूबर से लागू कर दिया जाएगा। सो गाइस, आपको एक और बता दूं, अगर आपके पास india post payment bank account है और आपके पास एटीएम है तो आपको मेंटेनेंस Charge देना होगा एक सौ पच्चीस रुपये प्लस आपको यहाँ पर जीएसटी देना होगा। अगर आपके पास एटीएम है india post payment bank का तो आपको सालाना यहाँ पर एक सौ पच्चीस रुपये देना होगा मेंटेनेंस करने के लिए। आप ATM मेंटेनेंस के लिए जो Charge दोगे वह 1 अक्टूबर 2021 से लेकर 30 सितंबर 2022 तक लागू रहेगा। सो गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया, india post payment bank अपना ग्राहकों से एसएमएस अलर्ट के लिए Charge लेगा, जो कि आपको एसएमएस अलर्ट के लिए बारह रुपये प्लस यहाँ पर जीएसटी Charge देना होगा, जो कि 1 अक्टूबर से लागू कर दिया जाएगा। सो गाइस, बहुत से लोग कमेंट करके बोलते हैं कि SMS charge क्यों देना होगा, तो आपको बता दूं, एसएमएस आपको इन्फॉर्म करने के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट द्वारा भेजा जाता है। आपको बताया जाता है कि आपका अकाउंट से कितना बैलेंस कटा है, कितना आपने ट्रांजैक्शन किया है, कितना आपका अकाउंट में अभी बैलेंस है, उसको इन्फॉर्म आपको किया जाता है। तो आपको इसी का Charge देना होता है। एसएमएस के थ्रू आपका जो इन्फॉर्म दिया जाता है उसका यहाँ पर Charge लिया जाता है। तो आपको यहाँ पर एसएमएस अलर्ट के लिए आपको बारह रुपये प्लस यहाँ पर जीएसटी देना होगा। india post payment bank का ऐसे नए नए बहुत सारे नियम आ चुका है एटीएम के लिए। अगर आपका एटीएम खो जाता है, अगर आप नया बनवाते हो, न्यू रिन्यूअल कराते हो, तो आपको यहाँ पर एटीएम के लिए 1 अक्टूबर से आपको तीन सौ रुपये देना होगा, प्लस यहाँ पर आपको जीएसटी Charge भी देना होगा। अगर आपका एटीएम भूल जाते हो, आप एटीएम खो देते हो, तो डुप्लीकेट एटीएम बनवाते हो, तो आपको 1 अक्टूबर से आपको यहाँ पर पचास रुपये Charge देना होगा, प्लस आपको यहाँ पर जीएसटी अलग से देना होगा। अगर india post payment bank का ग्राहक एटीएम या पीओएस ट्रांजैक्शन से इनकार कर देते हैं तो उनको यहाँ पर बीस रुपये Charge देना होगा, प्लस यहाँ पर जीएसटी अलग से देना होगा। So guys, India post payment bank ने अपना ATM transaction का जो लिमिट है उससे सीमित कर दिया है। अब आप ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हो तो यहाँ पर आपको Charge देना होगा। अगर आप लिमिट से ज़्यादा ट्रांजैक्शन कर देते हो तो आपको यहाँ पर हर ट्रांजैक्शन पर दस रुपये प्लस जीएसटी Charge अलग से देना होगा। सो गाइस, आपको बता दूं, अगर आपके पास india post payment bank का अकाउंट है तो आप एटीएम से ट्रांजैक्शन करते हो तो 1 अक्टूबर से आप 5 ट्रांजैक्शन कर सकते हो। अगर आप 5 ट्रांजैक्शन से ज़्यादा करते हो तो आपको यहाँ पर Charge देना होगा। जैसे कि मैंने आपको बताया, आपको दस रुपये यहाँ पर Charge देना होगा, प्लस आपको यहाँ पर जीएसटी भी देना होगा।
सो गाइस 1 October से सारा नियम चालू हो जाएगा। आपको 1 October से ATM ट्रांजैक्शन पर Charge देना होगा, प्लस आपको यहाँ पर एसएमएस Charge देना होगा। सो गाइस अगर आपके पास india post payment bank का अकाउंट है तो आपको अब पहले से ज़्यादा यहाँ पर Charge देना होगा। सो गाइस इसी तरीके का अभी अपडेट आया हुआ है, इसी तरीके से आपको यहाँ पर अब नियम फॉलो करना होगा। सो गाइस उम्मीद है आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कर लेना, साथ में शेयर कर देना और चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो मिलता रहे। चलिए आज की इस वीडियो को यहीं एंड कर लेते हैं।